हेलो दोस्तों, हम सबकी पढ़ाई में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग class seven science chapter first nutrition in plant के जो एक्सरसाइज क्वेश्चन आंसर है उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आपका सबसे पहला जो क्वेश्चन है एक्सरसाइज का कि why do organism take food. आपका जो ऑर्गेनिज्म होता है, जो लिविंग ऑर्गेनिज्म होता है, उसको फूड की रिक्वायरमेंट क्यों होती है। तो आपको सिंपली लिखना क्या है कि कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म को वर्क करने के लिए कुछ ना कुछ एनर्जी की रिक्वायर्ड होता है। तो एनर्जी के लिए आपको फूड लेना ज़रूरी होता है। यानी हम कह सकते हैं हम लोग फूड को लेंगे उसकी वजह से ही हमें एनर्जी मिलेगा और इसी एनर्जी का हम लोग यूज़ करके अपना जो काम होता है, वर्क होता है, उसको हम लोग करते हैं। तो सिंपली लिखोगे get energy to do work, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट क्या है, हमारा जो बॉडी होता है उसका जो ग्रोथ होता है उसके लिए भी एनर्जी चाहिए और इसी वजह से हमको फूड की रिक्वायरमेंट होती है। तो सिंपल दो पॉइंट, पहला पॉइंट क्या है, get energy to do work, और फिर दूसरा पॉइंट क्या है, बिल्ड अप बॉडी। हमारा जो बॉडी है या हमारा जो बॉडी स्ट्रक्चर होता है या तो आपका सेल का बना होता है या फिर उसमें बहुत सारे टिश्यू होते हैं, ऑर्गन होते हैं, ऑर्गन सिस्टम होते हैं। तो अगर कभी भी सेल या टिश्यू आपका डैमेज अगर हो जाता है तो हम लोग उसको रिपेयर करते हैं। तो रिपेयर जो करते हैं, आपका रिपेयर करने के लिए भी हमको एनर्जी की रिक्वायर्ड होता है। अगेन वो एनर्जी आपको फूड से मिलेगा। नेक्स्ट जो है आपका पॉइंट, चौथा point, maintain the function of the body. Body का कोई भी फंक्शन, फंक्शन बोले तो जैसे कि रिस्पिरेशन की हम लोग बात कर ले या फिर ग्रोथ की बात कर ले, या तो इस फंक्शन को करने के लिए भी या इसको मेंटेन करने के लिए भी आपको एनर्जी की रिक्वायरमेंट होता है। तो हम लोगों को फूड की रिक्वायरमेंट होता ही होता है। सिंपली आपको चार पॉइंट लिखना है। पहला पॉइंट लिखना है get energy to do work, दूसरा लिखना है बिल्ड अप बॉडी, तीसरा लिखना है repair damage in the body और चौथा लिखना है maintain the function of the body. और साथ ही साथ अगर आप मेंशन करना चाह रहे हो तो यहाँ पे दो तीन पॉइंट और है, इसको भी मेंशन कर सकते हो। सबसे पहला चीज़ है क्या, फूड जो एसेंशियल है ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए, तो सिंपली हम लिखेंगे सर्वाइव करने के लिए, पहला पॉइंट। दूसरा, कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म कुछ प्रोसेस को करता है, कुछ अपने काम को करता है, जैसे कि रिस्पिरेशन हो गया, ग्रोथ हो गया, और साथ ही साथ सेल पार्ट या टिश्यू अगर आपका डैमेज हो जाता है तो उसको या तो रिप्लेसमेंट करता है या उसको बनाता है, इसके लिए भी फूड की रिक्वायरमेंट होता है। ये आपको दो पॉइंट भी मेंशन कर सकते हो। एनर्जी जो आपको कहाँ से मिलता है, तो हम लोग जो खाना खाते हैं, खाने में आपका कार्बोहाइड्रेट होता है, प्रोटीन होता है, फैट्स हो सकता है, फैट्स होता है, विटामिन्स होता है, मिनरल्स होता है, यही हमारे शरीर को एनर्जी प्रोवाइड करता है। तो यहाँ पर हम लोग कह सकते हैं इस एनर्जी के लिए आपको खाने की ज़रूरत होती है, फूड की रिक्वायरमेंट होता है। तो all living organism need to take food for their survival. तो अगर इन शॉर्ट बात करें हम लोग तो आप सिंपली ये चार पॉइंट को मेंशन कर लेना, और साथ ही साथ अगर आपको लगे कि एक दो पॉइंट बढ़ा देना है थोड़ा सा, तो इस पॉइंट को पहला और पहला और ये दूसरा पॉइंट को मेंशन कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, question number two, Distinguish between a parasite और अ सेप्रो, सेप्रोट्रॉप। तो यहाँ पे पैरासाइट है और आपको सेप्रोट्रॉप है। पैरासाइट में सिंपली लिखोगे the organism that grow on the body of another organism and derives nutrition from it is known as parasite. Parasite एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है जो किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म के ऊपर या फिर अंदर में रहता है और इस लिविंग ऑर्गेनिज्म का न्यूट्रिशन को यूज़ करके ये जिंदा रहता है, इसी को हम लोग पैरासाइट कहते हैं। पैरासाइट का अगर एग्जाम्पल देखो तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। जैसे कि आपके NCERT बुक में एक प्लांट दिया हुआ है कसकटा, तो ये भी आपका पैरासाइट का ही एग्जाम्पल है। कसकटा क्या होता है, येलो कलर का प्लांट होता है जो कि ग्रीन प्लांट के ऊपर आपको नज़र आएगा। मान लो ये आपका ग्रीन प्लांट है तो इसके ऊपर, इसके ऊपर आपको एक येलो कलर का प्लांट नज़र आएगा जिसको हम लोग कसकटा प्लांट कहते हैं। ये कसकटा प्लांट करता क्या है, ग्रीन प्लांट जो ऑटोट्रॉपिक या फोटोसिंथेसिस के थ्रू अपना खाना बनाता है उस खाने को कसकटा यूज़ करता है। या फिर एक कॉमन एग्जांपल देखोगे लीच। लीच आपका हिंदी में जॉक कहते हैं, जो आपके ब्लड को सक करता है। और एक नॉर्मल अगर और हम एग्जांपल दें तो आपको मॉस्किटोज का एग्जांपल हो सकता है या फिर आपका टेप वर्म एग्जांपल हो सकता है। जो आपका मॉस्किटो होता है ये हमारा खून को चूस कर ही जिंदा रहता है। या आप बैड बर्ग का भी एग्जाम्पल लिख सकते हो, खटमल जिसको हम लोग कहते हैं, ये हम लोगों को खून को चूस कर ही जिंदा रहता है, तो इसको हम लोग पैरासाइट कहेंगे। दूसरा पॉइंट क्या लिखोगे आप, they take the readymade food from the host. Host का बना हुआ खाना को ही इसने, जो यहाँ पे पैरासाइट होता है या पैरासाइट ऑर्गेनिज्म होता है यूज़ करता है। तीसरा पॉइंट क्या लिखोगे आप कि they directly feed on living organism for their nutrition. अब हम लोग दूसरा सेप्रोट्रॉप्स की बात करें तो आपको लिखना है the organism that obtain nutrient from the dead और decaying organic matter is called saprotrophs. यहाँ पर पैरासाइट लिविंग ऑर्गेनिज्म से अपने खाने को लेता है और सेप्रोट्रॉप्स डेड और डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर जो होता है उससे अपने खाने को ऑब्टेन करता है। They take the digested and decayed food. तो जो सेप्रोट्रॉप्स होता है वो जो खाने को लेता है तो खाना पहले डाइजेस्ट कर देता है, उसके बाद वो लेता है। They feed on dead and decaying organism. Basically जो सेप्रोट्रॉप्स होता है डेड और डिकेइंग ऑर्गेनिज्म से ही अपने खाने को लेता है। और यहाँ जो पैरासाइट की बात कर रहे थे हम लोग, वो लिविंग ऑर्गेनिज्म से डायरेक्टली फूड को लेता है। इसकी एग्जाम्पल की बात करें तो आपने फंगस तो देखा ही होगा, फंगस का नाम सुना ही होगा। ब्रेड में आपको दिखेगा, ऐसे ऐसे आपको दिखेगा। ये कब दिखेगा, जब आपका रेनी सीजन होता है बेसिकली। तो रेनी सीजन के वक्त क्या दिखेगा, आप ब्रेड, ब्रेड अगर दो चार दिन का हो जाएगा तो मॉइस्चर की वजह से यहाँ पे देखो ऐसे ऐसे आ जाता है। ये सब क्या है, फंगस है। और कुछ दिनों के बाद ये फंगस क्या करता है, इसको पूरा पूरा खा जाता है इस ब्रेड को। तो ये आप ऑब्जर्व करना आपके घरों में नजर आएगा।
डिफरेंसेस को एक बार और देख लेते हैं हम लोग। डिफरेंस क्या है पैरासाइट और सेप्रोट्रॉप के बीच में। सबसे पहले आप पैरासाइट और जो आपका सेप्रोट्रॉप है उसको आप डिफाइन करोगे। डिफाइन कैसे करोगे तो सिंपली आप लिखना है पैरासाइट के अंदर the organism that grow on the body of another living organism and derives nutrient from it, it is known as parasite. तो सबसे पहले डिफाइन लिख लेना पैरासाइट का। उसके फिर दूसरा point, the take this readymade food from the host. Host का जो बना हुआ फूड है वही आपका पैरासाइट एज अ न्यूट्रिएंट या एज अ फूड लेगा। तीसरा है they directly feed on living organism for their nutrition. Parasite nutrition के लिए लिविंग ऑर्गेनिज्म के ऊपर ही रहेगा या उसके अंदर रहेगा। और यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल है, जैसे कस्कटा हो गया, लीच हो गया, वैसे और भी आप एग्जाम्पल लिख सकते हो, टेपवर्म भी लिख सकते हो, बैड बग भी लिख सकते हो। वहीं अगर हम लोग सेप्रोट्रॉप की बात करें, the organism that obtain nutrient from dead और डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर, इसको हम लोग सेप्रोट्रॉप कहते हैं। सेप्रोट्रॉप अपना जो फूड या जो न्यूट्रिएंट है वो डेड और डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर से ही ऑब्टेन करता है। दूसरा पॉइंट लिखोगे आप, they take the digested and decayed food. तीसरा, they feed on dead and decaying organism. Saprotroph आपका डेड और डिकेइंग ऑर्गेनिज्म के ऊपर ही रहता है और उसका न्यूट्रिएंट को यूज करेगा। एग्जाम्पल में आप फंगस या फंगी लिख सकते हो। नेक्स्ट अब हम लोग क्वेश्चन की बात करें तो आपका जो क्वेश्चन नंबर थर्ड है, how would you test the presence of starch in leaf. Leaf में स्टार्च है कैसे आपको पता चलेगा, किस एक्टिविटी के थ्रू आपको पता चलेगा। तो याद रखना उस टेस्ट को हम लोग आयोडीन टेस्ट कहते हैं। सिंपली हम लोग लीफ में आयोडीन सॉल्यूशन डालकर हम लोग टेस्ट कर सकते हैं कि लीफ में स्टार्च है या फिर नहीं है। तो एक्टिविटी में आपको क्या करना होगा, तो एक्टिविटी में सबसे पहले आपको टू पोटेड प्लांट लेना होगा। पोटेड प्लांट का मतलब क्या होता है, मिट्टी का जो आपका पोट होता है उसके अंदर मिट्टी होगा और मिट्टी के ऊपर आप क्या करना है, एक प्लांट को ग्रो कराना है। लेट से इस प्लांट को हम लोग ए बोल देते हैं और इस प्लांट पार्ट को, इस प्लांट पार्ट को हम लोग बी बोल देते हैं। और जो प्लांट आपको लेना है वो सेम काइंड का ही लेना है। अब क्या करना आपको, प्लांट बी को 72 आवर के लिए आपको डार्क रूम में रखना है और प्लांट ए को आपको सनलाइट में रखना है। नेक्स्ट स्टेप क्या याद रखना आपको, दोनों प्लांट का, प्लांट ए और प्लांट बी का लीफ को तोड़ना है और इसी लीफ में आपको आयोडीन टेस्ट करना है। तो आपको आयोडीन टेस्ट कर लेना है। आपका ऑब्जर्वेशन अभी हम लोग नीचे में देखेंगे कि ऑब्जर्वेशन क्या मिला। फिर अगेन क्या करना है आपको, यहाँ जो प्लांट बी था जिसको हम लोग 72 आवर के लिए डार्क रूम में रखे थे, अब उसको अगेन 3 टू 4 डेज के लिए सनलाइट के अंदर रखना है और फिर से आपको आयोडीन टेस्ट करना है। अब हम लोग ऑब्जर्वेशन की बात कर लेते हैं। तो प्लांट ए और आपका प्लांट बी का लीफ था मेरे पास। याद रखना प्लांट बी को हम लोग डार्क रूम में रखे थे और प्लांट ए को सनलाइट में रखे थे। तो प्लांट ए का लीफ में जैसे ही हमने आयोडीन सॉल्यूशन को डाला तो इसका जो लीफ का कलर हो जाता है ब्लू ब्लैक, यानी प्लांट ए जो सनलाइट में था जब उसके लीफ में हम लोगों ने आयोडीन सॉल्यूशन का डाला तो उस लीफ का कलर हो गया ब्लू ब्लैक। तो हम लोग कह सकते हैं कि आपके प्लांट ए जिसको हम लोग सनलाइट में रखे थे उसमें स्टार्च प्रेजेंट है। वहीं अगर हम लोग प्लांट बी के लीफ की बात करें तो इसमें आपका ब्लू ब्लैक जो कलर है वो ऑब्जर्व नहीं हो रहा, फॉर्म्ड नहीं हो रहा है। तो हम समझ सकते हैं कि इसके लीफ में स्टार्च क्या होगा, एब्सेंट होगा, प्रेजेंट नहीं होगा। इन शॉर्ट आपको याद रखना कि मेरे पास प्लांट ए था और साथ में एक प्लांट बी था। इसके, इसको हम लोग डार्क रूम में रखे थे, इसको हम लोग सनलाइट में रखे थे। दो तीन के बाद इसके लीफ को लेना है और साथ ही इसके भी लीफ को लेना है। इसमें हम लोगों को आयोडीन सॉल्यूशन टेस्ट करना है, आयोडीन सॉल्यूशन टेस्ट करना है। तो हम लोग क्या ऑब्जर्व कर रहे हैं, इसके जो लीफ का कलर है वो आपका ब्लू ब्लैक हो जाता है, इसके कलर में कोई भी ब्लू ब्लैक नहीं होता है। तो ब्लू ब्लैक कलर है तो हम समझ सकते हैं कि इसके लीफ में स्टार्च प्रेजेंट है और यहाँ पे स्टार्च क्या है, एब्सेंट है, यानी प्रेजेंट नहीं है। तो याद रखना है स्टार्च के लिए सनलाइट का होना जरूरी होता है। नेक्स्ट हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं। Give a brief description of the process of synthesis of food in green plant. Question थोड़ा सा इंपॉर्टेंट, ध्यान रखना। ग्रीन प्लांट में जो फूड सिंथेसिस होता है उस प्रोसेस को हम लोग फोटोसिंथेसिस कहते हैं। तो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस क्या होता है, तो सिंपली आप लिखना the process by which autotrophic green plant make their own food, यानी जो आपका ऑटोट्रॉपिक ग्रीन प्लांट होता है वो अपना खाना खुद बनाता है फ्रॉम सिंपल इनऑर्गेनिक सब्सटेंस। तो जो सिंपल इनऑर्गेनिक सब्सटेंस है इसको भी हम लोग रॉ मटेरियल बोलेंगे, जिसके अंदर carbon dioxide, water in the presence of sunlight and green pigment जिसको हम लोग क्लोरोफिल कहते हैं, इन सबको carbon dioxide, water, sunlight, chlorophyll, इसको हम लोग रॉ मटेरियल बोल देंगे। इसके यूज करके जो ग्रीन प्लांट है अपना खाना बनाता है उस प्रोसेस को हम लोग फोटोसिंथेसिस कहते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इसका इक्वेशन देख लेते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड जो प्लांट एयर से लेता है, प्लांट के लीफ में एक पार्ट होता है जिसको हम लोग कहते हैं स्टोमेटा। स्टोमेटा में पोर्स होता है, जब ओपन होता है स्टोमेटा तब उसके थ्रू कार्बन डाइऑक्साइड लीफ के अंदर जाता है। नेक्स्ट है आपका वाटर, रूट के थ्रू सॉइल से जो वाटर है लीफ तक पहुंचता है with the help of vessels. Sunlight sun से लिया जाता है और क्लोरोफिल, क्लोरोफिल याद रखना एक आपका ग्रीन पिगमेंट होता है।
और ये ग्रीन पिगमेंट क्या करता है, सनलाइट को कैप्चर करता है, यानी सनलाइट की एनर्जी को कैप्चर करता है। इसका यूज करते हुए प्लांट अपने फूड को बनाता है। इस फूड को हम लोग या तो ग्लूकोज बोल दो या फिर कार्बोहाइड्रेट बोल दो, और साथ ही साथ ऑक्सीजन को रिलीज करता है। ऑक्सीजन रिलीज कैसे होता है, सेम स्टोमेटा के ओपन पोर से ही रिलीज होता है, बाहर निकल जाता है। यानी हम लोग जो सांस को छोड़ते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, उसको प्लांट स्टोमेटा के थ्रू लेता है, और जब फोटोसिंथेसिस प्रोसेस होता है तो उसमें ऑक्सीजन आपका बाहर इसी स्टोमेटा के थ्रू बाहर निकलता है और हम लोग यानी ह्यूमन या एनिमल इसको इनहेल करते हैं। इस पूरे प्रोसेस को हम लोग फोटोसिंथेसिस कहेंगे। अब इस प्रोसेस को यहाँ पे आपको लिख देना है। तो सबसे पहला देखो, वाटर और आपका जो मिनरल है आपके सॉइल में प्रेजेंट होता है, इसको ऑब्जर्व किया जा एब्जॉर्ब किया जाता है रूट के थ्रू और ट्रांसपोर्ट किया जाता है लीफ में with the help of vessels. Second point क्या है, जो आपका कार्बन डाइऑक्साइड होता है जो प्लांट है एयर से लेता है स्टोमेटा के थ्रू, जो कि लीफ में प्रेजेंट होता है। तीसरा पॉइंट है leaf are the food factories. Leaf को हम लोग फूड फैक्ट्रीज कहते हैं, जो कि सनलाइट के एनर्जी को कैप्चर करता है। याद रखना, जो लीफ होता है सनलाइट के एनर्जी को कैप्चर करता है with the help of chlorophyll. Chlorophyll क्या होता है, एक ग्रीन पिगमेंट होता है, इसके हेल्प से जो सनलाइट में एनर्जी होता है लीफ उसको कैप्चर करता है। This energy is use to synthesize food from carbon dioxide and water. इसी सनलाइट का जो एनर्जी होता है यूज करते हुए प्लांट कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर से फूड को बनाता है। उस फूड को हम लोग कार्बोहाइड्रेट बोलते हैं। और ये आपका यहाँ पे इक्वेशन गिवन है। तो जो क्वेश्चन नंबर फोर है तो सिंपली आपको यही याद रखना है। सबसे पहले फोटोसिंथेसिस प्रोसेस को डिफाइन कर लेना, उसके बाद इस इक्वेशन को ध्यान रखना, ये इंपॉर्टेंट आपका इक्वेशन है जिसको हम लोग फोटोसिंथेसिस इक्वेशन बोलते हैं, और इसके बेसिस पे ही आपको डिफाइन कर लेना है। आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है question number five, so with the help of sketch that plant are the ultimate source of food. इस क्वेश्चन में आपको बताना है जो प्लांट है वही अल्टीमेट सोर्स ऑफ फूड है किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के लिए। तो एक हम लोग स्केच देख लेते हैं। यहाँ पे आपको दिखेगा यहाँ पे प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर बोले तो प्लांट, फिर यहाँ पे हर्बीवोर है, ओमनीवोर है, कार्निवोर है। ये आपका हायर कार्निवोर होता है, इससे आपको कोई टेंशन लेना नहीं है, इसको आप हायर क्लास में फूड चैन के अंदर पढ़ोगे। बस यहाँ पे समझना, ये आपका प्लांट है, इस प्लांट को ये हर्बीवोर खाएगा as a nutrient, as a food, और इस फिर हर्बीवोर को यहाँ जो ओमनीवोर दिया गया है इस ये ओमनीवोर लेगा, इस ओमनीवोर को ये कार्निवोर खाएगा और इस कार्निवोर को एक कार्निवोर खाएगा। यहाँ पे जैसे प्राइमरी कंज्यूमर है, सेकेंडरी कंज्यूमर है, इसका मतलब क्या है, ये आपका प्रोड्यूसर है, प्लांट प्रोड्यूस करता है, उसको पहला खाने वाला प्राइमरी कंज्यूमर हो गया, इसको खाने वाला सेकेंडरी हो जाएगा और सेकेंडरी को खाने वाला टर्सरी कंज्यूमर हो जाएगा, यानी आपका हायर जो एनिमल होता है हम उसकी बात कर रहे हैं। यहाँ पे बस आपको ये समझना है, मान लो आपके पास ये जो प्रोड्यूसर है प्लांट है वो नहीं है तो क्या हो सकता है, तो हम लोग कह सकते हैं यहाँ, यहाँ जो हम लोग हर्बीवोर की बात कर रहे हैं उसको फिर जिंदा रह ही नहीं पाएगा, इसको खाना नहीं मिलेगा तो ये मर जाएगा। अगर ये मर गया तो कुछ समय के बाद ये भी भूखा मर जाएगा, फिर ये भी भूखा मर जाएगा और ये भी भूखा मर जाएगा। तो आप देख सकते हो कि लिविंग ऑर्गेनिज्म फिर इस वर्ल्ड में जिंदा रह ही नहीं सकता है अगर आपके पास प्लांट ना हो इस दुनिया में। तो हम लोग एक ह्यूमन का भी एग्जाम्पल लेके समझ सकते हैं अगर नहीं समझ में आ रहा है। देखो ह्यूमन या तो वेजिटेरियन होता है या फिर नॉन वेजिटेरियन होता है। वेजिटेरियन बोले तो जो प्लांट प्रोडक्ट को खाता है, अगर प्लांट ही नहीं रहेगा जो ह्यूमन है फूड को ले नहीं सकता, फिर, फिर ये भूखे ही मर जाएगा। या फिर जो भी नॉन वेजिटेरियन है, जैसे कि फॉर एग्जांपल या तो फिर फिश का एग्जांपल ले सकते हो, बकरे का एग्जांपल ले सकते हो या फिर मुर्गों का एग्जांपल ले सकते हो। यहाँ फिश है, यहाँ बकरा और मुर्गा है, तो आप देखोगे ये भी जो है ना बेसिकली प्लांट या फिर प्लांट का प्रोडक्ट को ही खाता है। आप ध्यान से देखोगे जो हमारा बकरा या बकरी जो होती है वो घास को खाएगी, फिश भी आपको दाना खाती है जो कि प्लांट प्रोडक्ट ही होता है, और मुर्गा मुर्गी भी दाना को ही खाती है। तो अगर प्लांट ही नहीं रहेगा तो यहाँ पे जो भी एनिमल है वो भी नहीं रहेगा जिसको हम लोग खाते हैं। तो फिर आप देख सकते हो कि ह्यूमन भी फिर जिंदा नहीं रह सकता है। तो आप देख सकते हो प्लांट ही एक ऐसा अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी या फूड है, अगर हमारे वर्ल्ड में ये नहीं रहेगा तो कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म सर्वाइव नहीं कर सकता है। अब आपको क्वेश्चन नंबर सिक्स है फिल इन द ब्लैंक्स। सबसे पहला जो क्वेश्चन है, green plant are called autotroph since they synthesize their own food. तो यहाँ जो आपका फिल इन द ब्लैंक्स है इसमें ऑटोट्रॉप आएगा। सिंपल समझना, मोड ऑफ न्यूट्रिशन के अंदर दो होता है, एक ऑटोट्रॉपिक होता है और एक आपका हेटेरोट्रॉपिक होता है या हेटेरोट्रॉप्स होता है। जो अपना खाना खुद बनाता है उसको हम लोग ऑटोट्रॉप कहते हैं, और प्लांट या हम कह सकते हैं ग्रीन जो प्लांट है वो अपना खाना खुद बनाता है, इसलिए इसको हम लोग ऑटोट्रॉप्स बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर बी देखो, क्वेश्चन नंबर सिक्स का, the food synthesize by the plant is stored as. जो यहाँ पर प्लांट जो फोटोसिंथेसिस के थ्रू फूड या खाना बनाता है उस फूड को स्टार्च के रूप में स्टोर करता है। अभी हम लोग एक एक्टिविटी देखे थे तो स्टार्च को कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, तो हम लोग यहाँ पे आयोडीन टेस्ट या आयोडीन सॉल्यूशन की बात कर रहे थे। तो आपको समझना है कि जो प्लांट जो खाना बनाता है उसको स्टार्च के रूप में अपने पास स्टोर करके रखता है। क्वेश्चन नंबर सी है, in photosynthesis solar energy, solar energy basically हम लोग सनलाइट को कहेंगे, is capture by the pigment called.
Pigment called. तो फोटोसिंथेसिस क्वेश्चन में मैंने आपको डिफाइन किया था कि एक ग्रीन पिगमेंट होता है जिसको क्लोरोफिल कहा जाता है, यही बेसिकली सनलाइट के एनर्जी को कैप्चर करता है और वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड को फूड में, दैट इज कार्बोहाइड्रेट या फिर आपको स्टार्च भी बोल सकते हो, उसके रूप में स्टोर रखता है। D question number D, during photosynthesis plant take in carbon dioxide and release oxygen. Photosynthesis equation को याद रखना है, carbon dioxide plus water in the presence of chlorophyll, sunlight और आपको food that is carbohydrate plus oxygen, plus oxygen. तो यहाँ पे अगर ध्यान दो तो आपको क्या दिखेगा कि कार्बन डाइऑक्साइड को प्लांट लेता है और ऑक्सीजन को प्लांट रिलीज करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें, नेम दी फॉलोइंग। यहाँ पे आपको बस नाम बता देना है। पहला है a parasitic plant with yellow slender और ट्यूबुलर स्टेम। तो आपको याद रखना है पैरासाइट में एक प्लांट होता है जिसको हम लोग कस्कटा कहते हैं, इसका कलर येलो होता है और ये आपका ग्रीन प्लांट के ऊपर होता है, तो याद रखना है कस्कटा। दूसरा है a plant that has both autotrophic और हेटरोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन। तो आपके पास एक प्लांट होता है जिसको हम लोग पीचर प्लांट कहते हैं। एनसीईआरटी आपके बुक में इसका डायग्राम भी दिया गया है। ये इंसेक्ट को भी खाता है और अपना खाना खुद बनाता है with the help of sunlight. तो आपका ये ऑटोट्रॉपिक भी होता है और हेटरोट्रॉपिक भी होता है। नेक्स्ट है the pores through which leaf exchange gases. जो आपका लीफ के अंदर स्टोमेटा होता है, इसके थ्रू ही जो लीफ है गैसेस को एक्सचेंज करता है। गैसेस बोले तो कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर से लेता है और ऑक्सीजन को आपको बाहर कर देता है इसी स्टोमेटा पोर के थ्रू। क्वेश्चन नंबर एट में आपको सिंपली यहाँ पे टिक करना है जो करेक्ट आंसर होता है। तो यहाँ पर एक, एक पहला है Amarbel is an example of. Amarbel बोले तो एक पैरासाइट होता है येलो कलर का जो कि ग्रीन प्लांट के ऊपर रहता है, तो अमरबेल क्या हो गया, एक पैरासाइट प्लांट हो गया। दूसरा है B, the plant which trap the feed on insect. तो अभी हम लोग डिस्कस कर रहे थे कि प्लांट अपना खाना खुद बनाता है, लेकिन एक ऐसा प्लांट है जो ऑटोट्रॉपिक भी होता है और इंसेक्ट को भी खाता है, उसको हम लोग पीचर प्लांट कहते हैं। यहाँ क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करें तो सिंपली आपको मैच करना है कॉलम वन और कॉलम टू के अंदर। तो ये आपका क्वेश्चन है और यहाँ पे आपको आंसर गिवन है। तो हम लोग सबसे पहले इसी से समझ लेते हैं। कॉलम वन है और आपको कॉलम टू है, इसको मैच करना है सिंपली। तो सबसे पहला है क्लोरोफिल। क्लोरोफिल याद रखना आपका ग्रीन पिगमेंट होता है जो कि लीफ में प्रेजेंट होता है। तो सिंपली हम लोग लिखेंगे क्लोरोफिल का क्या, लीफ। दूसरा है नाइट्रोजन। नाइट्रोजन गैस जो कि हमारे एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट रहता है सबसे ज़्यादा अमाउंट में, अप्रोक्स 78%। डायरेक्टली हम लोग इसको ले नहीं सकते हैं, इसलिए बैक्टीरिया के थ्रू ये आपका क्या होता है, फिक्स्ड होता है यूजेबल फॉर्म में। तो उसी यूजेबल फॉर्म के नाइट्रोजन को हम लोग यूज़ करते हैं या फिर प्लांट यूज़ करता है, बैक्टीरिया इसको फिक्स करता है। सिंपली आप नाइट्रोजन का बैक्टीरिया टिक करोगे। नेक्स्ट है अमरबेल। अमरबेल क्या होता है, एक पैरासाइटिक प्लांट है। चौथा है एनिमल। एनिमल का मोड ऑफ न्यूट्रिशन क्या होता है, हेटेरोट्रॉपिक होता है। दो टाइप का न्यूट्रिशन होता है, एक होता है हेटेरोट्रॉप्स और एक होता है ऑटोट्रॉप्स। प्लांट ही सिर्फ ऑटोट्रॉप्स होता है जो अपना खाना खुद बनाता है। और नेक्स्ट है आपका इंसेक्ट। इंसेक्ट को pitcher plant as a food के रूप में खाता है। तो अब इसका भी सॉल्यूशन यहाँ पे नीचे दिया है, देख लो। क्लोरोफिल का simply leaf, nitrogen bacteria, अमरबेल parasitic होगा, एनिमल हेटेरोट्रॉप्स होगा, इंसेक्ट आपका पिचर प्लांट हो जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर 10 है, आपको ट्रू और फॉल्स बताना है जो भी यहाँ पे गिवन स्टेटमेंट है। सबसे पहला है carbon dioxide is release during photosynthesis. तो आपको फोटोसिंथेसिस का इक्वेशन पता होना चाहिए। इक्वेशन क्या था, कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर, ये वाटर का केमिकल फॉर्मूला होता है। With the help of sunlight और आपका क्लोरोफिल आपको खाना बनता था फूड, तो फूड लिख लो और साथ ही में ऑक्सीजन गैस क्या हो रहा है, रिलीज होता है। तो आपको याद रखना फोटोसिंथेसिस में प्लांट कार्बन डाइऑक्साइड को लेता है और रिलीज करता है ऑक्सीजन को। यहाँ पे लिखा हुआ है कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज्ड, तो यहाँ पे रिलीज्ड नहीं हो रहा, ऑक्सीजन रिलीज हो रहा है, तो आंसर हो जाएगा फॉल्स। तो इसका आंसर फॉल्स हो जाएगा। नेक्स्ट है plant which synthesize their food themselves are called saprotrophs. तो याद रखना है दो टाइप का मोड ऑफ न्यूट्रिशन था, एक था ऑटोट्रॉप और एक था हेटेरोट्रॉप्स। हेटेरोट्रॉप्स के अंदर ही सेप्रोट्रॉप्स आ जाएगा या पैरासाइट आ जाएगा। ऑटोट्रॉप ही एक ऐसा मोड ऑफ न्यूट्रिशन है जिसमें प्लांट अपना खाना खुद बनाता है। अगर आपके क्वेश्चन में प्लांट है और लिखा गया है कि अपने आप से खाना बनाता है, तो हमेशा याद रखना वो ऑटोट्रॉप ही होगा। तो ये भी क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा, सेप्रोट्रॉप्स नहीं होता है। सेप्रोट्रॉप आपका फंगस होता है। थर्ड क्वेश्चन देख लो, the product of photosynthesis is not a protein. तो ये आपका जो स्टेटमेंट है ट्रू है। क्यों? जो यहाँ पे फूड बन रहा होता है फोटोसिंथेसिस में, इसको हम लोग कार्बोहाइड्रेट बोलते हैं, ठीक है। इसी कार्बोहाइड्रेट का यूज करते हुए, नाइट्रोजन का यूज करते हुए प्रोटीन बनता है। तो यहाँ पर फोटोसिंथेसिस में जो प्रोडक्ट होता है कभी भी प्रोटीन नहीं होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है, तो ये आपका ट्रू हो जाएगा। Solar energy is converted into chemical energy during photosynthesis, ये भी आपका ट्रू हो जाएगा। सोलर एनर्जी बोले तो सनलाइट की एनर्जी, और इसको जो ग्रीन लीफ होता है जिसके अंदर क्लोरोफिल पाया जाता है वही इसको कैप्चर करता है और उसको केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है, तो ये आपका ट्रू हो जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 11, Choose the correct option from the following. यहाँ जो क्वेश्चन दिया गया है इसमें ऑप्शन है, बस एक ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन है आपका, which part of the plant takes in carbon dioxide from the air for photosynthesis. Again यहाँ पे फोटोसिंथेसिस का इक्वेशन अगर याद है तो आपको पता है प्लांट कार्बन डाइऑक्साइड को लेता है और ऑक्सीजन को बाहर कर देता है। तो कार्बन डाइऑक्साइड को जो प्लांट लेता है with the help of leaf, leaf के अंदर एक पार्ट होता है जिसको हम लोग स्टोमेटा कहते हैं। इस स्टोमेटा को हम लोग एक्सचेंज ऑफ गैसेस भी कहते हैं। यानी इसी स्टोमेटा के थ्रू कार्बन डाइऑक्साइड प्लांट के अंदर आएगा और ऑक्सीजन बाहर करेगा। तो आप सिंपली यहाँ पर स्टोमेटा पे टिक करोगे। Choose the correct option from the following. Again यहाँ पर भी करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। Plant take carbon dioxide from the atmosphere mainly through their roots, stem, flower और लीफ। अभी हम लोग डिस्कस ही कर रहे थे कि लीफ के थ्रू ही गैसेस का एक्सचेंज होता है, तो कार्बन डाइऑक्साइड सिंपली लीफ के थ्रू प्लांट लेता है। तो यहाँ पे ऑप्शन हो जाएगा लीफ, यानी ऑप्शन नंबर 4।